क्या आप भी गन्ने का जूस पीने का शौक रखते हैं? लेकिन आप इससे बहुत कम फायदा उठा पा रहे हैं, क्योंकि ज्यादातर लोग जो गन्ने का रस पी रहे हैं वो उसके अंदर कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हैं जिनकी वजह से उनको ये नुकसान हो रहे हैं। तो किस प्रकार की गलतियां लोग कर रहे हैं और किनको हमें अवॉइड करके हम अपने गन्ने के रस से ये 11 फायदे ले सकते हैं, उनको जानने के लिए कृपया मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार, मेरा नाम dr indermohan khandelwal है और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं 10 लाख वर्किंग प्रोफेशनल्स को मोटापा रहित कर उनका स्वप्न स्वरूप स्वस्थ सुंदर शरीर पाने में मदद कर पाऊं, जिसके लिए मैंने swasthians कम्युनिटी का निर्माण किया है और स्वास्थ्य संतुलन सिस्टम भी बनाया है। तो चलिए अब चलते हैं अपनी आज की लर्निंग की ओर। तो इस बार आपको जो गन्ने का रस पीना है वो इस प्रकार से पीना है ताकि आपके शरीर को फायदा ज्यादा हो। नोट कीजिए इनको कृपया कि हमेशा फ्रेश गन्ने का ही जूस पिए। तो जब भी आपको फ्रेश गन्ने का जूस मिल रहा है उसके अंदर फायदा सबसे ज्यादा होता है। कुछ दिन अगर हम गन्ने को रख दें, मान लीजिए अगर 10 दिन भी गन्ने को रखा तो उसके अंदर पानी की मात्रा काफी कम हो जाती है और शुगर की मात्रा बढ़ जाती है। तो इससे आपके शरीर के अंदर एकदम से शुगर स्पाइक होता है और आपके शरीर को पानी कम मिलता है। तो हमेशा फ्रेश गन्ने के जूस को ही पिए। दूसरा, कभी भी गन्ने के रस के अंदर आप बहुत ज्यादा बर्फ ना मिलाएं, इससे आपके शरीर को नुकसान होता है। मैंने काफी लोगों को देखा है वो बिल्कुल चिल्ड गन्ने का रस पीते हैं, जिससे पेट में जाने पर आपकी वेगस नर्व कई बार एक्टिवेट हो जाती है और आपको चक्कर से भी आने लगता है और हम गिर भी सकते हैं। तो कृपया ऐसा ना करें। हल्की सी बर्फ डालना चाहें तो आप उसमें डाल सकते हैं, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। या आप एक बार गन्ने के रस को निकलवा के उसे थोड़ी देर अपने रेफ्रिजरेटर में रख लें 5 से 10 मिनट के लिए, उसके बाद आप इसे पी सकते हैं जब वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर का हो जाए। तीसरा, काफी सारे लोग गन्ने के रस के अंदर मसाला डालकर पीते हैं और इस मसाले से आपको नुकसान होता है, आपके बीपी को यह बढ़ाता है। हालांकि जो आप गन्ने का रस पी रहे हैं उसके अंदर पोटेशियम अच्छी मात्रा के अंदर होता है और ये पोटेशियम आपके बीपी को नियंत्रित करता है, कम करता है। तो आप जो ये नमक डाल लेते हैं अपने गन्ने के रस के अंदर, उसकी वजह से अब आपको ये नुकसान होता है कि आपने इतना सारा सोडियम ले लिया तो जो पोटेशियम आपको इस गन्ने के रस से मिला भी वो तो उसी को बैलेंस करने के लिए चला गया, या हो सकता है नेगेटिव में ही हो गया हो, तो आपके दिल को कोई ज्यादा खास फायदा नहीं पहुंच पा रहा। तो कृपया अपने गन्ने के रस के अंदर मसाला और नमक ना डालें। यही एक और काम जो लोग कर रहे हैं जिनकी वजह से उनके गन्ने के रस की गुणवत्ता कम हो जाती है, वो ये है कि उसे वो बहुत ज्यादा बार छानते हैं और बहुत ही महीन छलनी से छानते हैं। इससे क्या होता है, उसके अंदर जो सॉल्युबल फाइबर होता है वो बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। जो हम गन्ने का रस निकालते हैं उससे जो छोटे-छोटे महीन फाइबर के टुकड़े उसके अंदर आते हैं उससे आपको फायदा होगा। तकरीबन आप जो ये 100 एम एल जूस पी रहे हैं उससे आपको 1 ग्राम ये फाइबर भी मिल जाएगा, आपकी आंत के लेवल पे काम करके आपको और ज्यादा फायदे देगा।
क्या आप अपने गन्ने के रस को और बेहतरीन और रिफ्रेशिंग और और ज्यादा ऐसा पावरफुल बनाना चाहते हैं जिससे आपका शरीर और स्वस्थ और बेहतर हो जाए? तो इसके लिए आपको दो काम करने हैं। पहला काम, कुछ लोग तो पुदीना गन्ने का रस निकलते हुए डलवाना पसंद भी करते हैं, लेकिन वो बहुत ही कम मात्रा के अंदर होता है। जैसे कि आप कोई मॉकटेल पी रहे हैं, वर्जिन मोहितो पी रहे हैं, उसके अंदर जो आप 15 से 20 पत्ते डालते हैं एक चटनी से बनाकर, इस प्रकार से अगर आप गन्ने के रस में ये 15 से 20 पत्तियां आप डालेंगे पुदीने की चटनी बनाकर, तो उससे आपको फायदा ज्यादा होगा। आपको एक बहुत अच्छा रिफ्रेशिंग टेस्ट तो मिलेगा ही, इसके अलावा आपको मिलेंगे पुदीने के इतने सारे फायदे और इस हर्ब से आपके शरीर को बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। गन्ने का रस निकलवाते हुए तकरीबन आधा इंच अदरक आप उसके अंदर डालेंगे तो अब आपके शरीर को भरपूर मात्रा के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स मिलने वाले हैं और आपके शरीर को जबरदस्त फायदा होगा। यही जो एक और चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको अपने गन्ने के रस के अंदर हमेशा नींबू डालकर पीना चाहिए और नींबू की स्लाइसेस डाल के आप उसके अंदर पीते हैं और उसके छिलके को भी साथ में खा जाते हैं तो आपको फायदा सबसे ज्यादा होने वाला है, क्योंकि ऐसा करने से आपको विटामिन सी जो आपके नींबू के अंदर है वो तो फायदे मिल ही रहे हैं और आपके गन्ने के अंदर भी विटामिन सी होता है, तो आपकी विटामिन सी की जो पूरे दिन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी होने वाली है। इसके अलावा जो अब नींबू का भी इसके अंदर फाइबर मिल गया है और जो दूसरा तो कुछ फाइब्रस कंपोनेंट यहाँ पे अब अदरक का भी आ गया है, तो इन सारे फाइबर्स को इकट्ठा होकर आपके शरीर को और बेनिफिट होने वाला है और आपकी आंत के अंदर बहुत सारे चमत्कारिक काम करेंगे जिससे आपके स्वास्थ्य को और लाभ होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इस प्रकार की हेल्थ इंफॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहे और हम साथ बने रहे और अपने स्वास्थ्य को और अच्छा और बेहतर कर लें। अब गन्ने के रस से आपको क्या फायदा होता है इनके बारे में भी समझ लेते हैं। तो सबसे पहला फायदा आपको गन्ने के रस से होता है वो ये इतने भरपूर प्रकार से आपको न्यूट्रिएंट्स और एंटीऑक्सीडेंट इससे मिलते हैं, विटामिन्स मिल रहे हैं, मिनरल्स मिल रहे हैं, जिनकी इसके अंदर भरमार है। जो ये आप 200 ml गन्ने का रस पी रहे हैं इससे आपको कैलोरीज भी कोई बहुत ज्यादा नहीं मिलती। अगर बिल्कुल फ्रेश गन्ना आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको तकरीबन 60 से 70 कैलोरी मिलती है हर 100 ml पर। लेकिन अगर आप थोड़े दिन पुराना रखा हुआ गन्ना इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो बढ़कर 80 से 90 कैलोरीज हो जाती हैं हर 100 ml पर। तो आपको 200 ml में हम कहें 150 से लेकर 180 से 190 कैलोरीज तक मिल सकती हैं। जो ये गन्ने का रस आप पी रहे हैं इससे आपको तकरीबन 26 ग्राम शुगर मिलता है और इसके अंदर ये तीन प्रकार की शुगर आपको मिलती है। आपको ग्लूकोज मिलता है, फ्रक्टोज मिलता है और सुक्रोज भी यहाँ से मिलता है। गन्ने के रस में फैट और प्रोटीन की मात्रा बहुत ही कम होती है, लेस देन 0.2% इसके अंदर फैट और प्रोटीन होता है। विटामिन की बात करें तो विटामिन सी इसके अंदर अच्छी मात्रा के अंदर होता है। इसके अलावा इसके अंदर विटामिन बी सिक्स भी अच्छी मात्रा के अंदर होता है और इसके अंदर फोलेट भी अच्छी मात्रा के अंदर होता है। वहीं मिनरल्स की बात करें तो इसके अंदर पोटेशियम अच्छा होता है, फास्फोरस भी इसके अंदर होता है, मैग्नीशियम भी आपको मिलता है, आयरन भी यहाँ से मिलता है और कुछ मात्रा में कैल्शियम और जिंक भी आपको मिलता है। आपके गन्ने के रस में फाइबर की मात्रा बहुत ही वेरिएबल रहती है। अगर आप उसे बहुत ज्यादा छान कर पीते हैं, बहुत पतली छलनी से छानते हैं, दो तीन बार छानते हैं, तो उसके अंदर फाइबर की मात्रा बिल्कुल भी नहीं होती। लेकिन अगर आप उसे मोटी छलनी से छान रहे हैं और उसको एक बार छान कर ही पी लेते हैं तो आपके शरीर में कुछ फाइबर जा रहा है और इसकी मात्रा थोड़ी वेरिएबल होती है। तकरीबन एक ग्राम फाइबर आपको हर सौ एम एल पर मिल ही रहा है, तो ये भी आपको और ज्यादा फायदा करता है। और वहीं अब आपने जो इसके अंदर पुदीने की पत्तियां डालनी थी और जो इसके अंदर अदरक भी डाला है, नींबू भी डाला है, यहाँ से भी आपका फाइबर और ऐड हो गया है, तो आपका फाइबर कंपोनेंट बढ़ गया है। इस वाले गन्ने के जूस में जो आप पी रहे थे उस गन्ने के जूस के अंदर ये मात्रा कम होगी। गन्ने के जूस से हाइड्रेशन भी हमारे शरीर का बहुत अच्छा होता है, हमें भरपूर मात्रा के अंदर पानी मिलता है और ये आपका 99% तो पानी ही है। आपके शरीर को इतनी पानी की रिक्वायरमेंट होती है, हमारे हर अंग हर कोशिका को पानी की जरूरत है। अगर पानी अच्छे से ना मिले तो वो अच्छे से अपने और काम नहीं कर सकती और उसका मेटाबॉलिज्म कम हो जाएगा और वो रुक जाएगा। जैसे ही आप गन्ने का रस पीते हैं इससे आपकी शक्ति एकदम से बढ़ जाती है, क्योंकि इसके अंदर जबरदस्त अमाउंट के अंदर शुगर है और ये शुगर नेचुरल शुगर है, आपकी कोई प्रोसेस शुगर नहीं है। आपको तीन प्रकार की शुगर्स यहाँ से मिलती हैं। इसके अंदर आपको ग्लूकोज मिलता है, सुक्रोज मिलता है और फ्रक्टोज भी मिलता है, जिससे आपकी ये एनर्जी अब एकदम से बढ़ जाती है। जो गन्ने का रस पीने का तरीका हमने आपको बताया है और उसके साथ आप उसके अंदर अदरक, पुदीना और हम कहें नींबू डालकर इस प्रकार से पी रहे हैं, उसको बहुत ज्यादा नहीं छान रहे, तो आपके डाइजेस्टिव हेल्थ को बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि उसको अब ये अच्छी क्वालिटी का फाइबर भी मिल रहा है। इसके अलावा उसको थोड़ा रेस्ट भी मिल रहा है, क्योंकि अब आपने जो ये लिक्विड अमाउंट है उसको बढ़ाकर अपनी आंत को थोड़ा रेस्ट भी दिया है और उसके जो कंटेंट्स हैं उसको जब ये अच्छी प्रकार से पानी और ये न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे तो वो अच्छे से और काम कर पाएगी और आपके कॉन्स्टिपेशन को भी कम करके आपकी बाउल मूवमेंट्स को बढ़ाएगी और आपकी आंत को साफ करेगी। गन्ने का रस आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, क्योंकि पानी तो इसके अंदर भरपूर मात्रा के अंदर है ही, एंटीऑक्सीडेंट्स भी इसके अंदर भरपूर मात्रा के अंदर हैं। और जब आप इसे फ्रेशली बनाकर पी रहे हैं अदरक, नींबू और अपने पुदीने के साथ, तो इसकी जो आप, आपकी कैपेसिटी है डिटॉक्सिफाई करने की वो बहुत ही ज्यादा हो जाती है और आपको ये बहुत ज्यादा फायदा भी करती है। और इसी वजह से ये आपके लीवर के फंक्शन को भी और ज्यादा अच्छा करती है। अगर आपको फैटी लीवर है या उसके अंदर लीवर के अंदर एंजाइम्स बढ़ी हुई है तो उनको भी ये ठीक करती है।
क्योंकि ये सारी चीजें नींबू, अदरक, गन्ना, पुदीना, ये सारी चीजें मिलके आपके लीवर के टॉक्सिन्स को भी रिमूव कर रही हैं और उसको और हेल्दी कर रही हैं। और अगर आप इसका लगातार इस्तेमाल करते हैं तो थोड़े दिन में आप पाएंगे कि आपका लीवर और स्वस्थ हो गया है। और आपने पाया भी होगा जब भी आपको किसी प्रकार का कोई हेपेटाइटिस होता है, जब आपका लीवर कम काम कर रहा होता है, उस वक्त आपके डॉक्टर ने भी आपको सलाह दी होगी कि आपको गन्ने का रस पीना चाहिए ताकि आपके लीवर को भी सपोर्ट मिले, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बेहतर रहे और आपका स्वास्थ्य और अच्छा हो जाए। ये गन्ने का रस आपके शरीर में हो रही सूजन को भी काफी कम करते हैं, आपके जोड़ों में जो दर्द हो रहा है, आपकी मांसपेशियों में जो खिंचाव आ रहा है उसको भी कम करता है, क्योंकि आपके शरीर से ये सूजन को भगा रहा है। और जब आप इसे अच्छे से लेते हैं इन सबके साथ, तो आपके शरीर के अंदर ये सूजन घटने वाली। गन्ने का रस आपकी इम्यूनिटी को भी बहुत ही बढ़िया कर रहा है, उसको बढ़ा रहा है, क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी की मात्रा भरपूर होती है और दूसरे एंटीऑक्सीडेंट्स मिल रहे हैं। आपके शरीर की रोग अवरोधक क्षमता बढ़ती है और ये इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती हैं और काफी सारी जगह शुगर केन का एंटीपायरेटिक एक्शन भी मिला है। काफी सारे इसके अंदर कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनकी वजह से इसका इस्तेमाल बुखार के अंदर भी किया जाता है और उसके अंदर भी इससे फायदा मिलता है। आपकी त्वचा के लिए भी ये गन्ने का रस बहुत ही अच्छा है, क्योंकि विटामिन सी इसके अंदर भरपूर मात्रा के अंदर है, पानी इसके अंदर बहुत ही अच्छा है और विटामिन सी की वजह से आपका जो कोलेजन है वो और बढ़िया हो जाता है। धूप और दूसरी चीजों की वजह से जो आपकी त्वचा के अंदर ये निशान पड़ जाते हैं और आपकी त्वचा को ये क्षति पहुंचती है, उसको ये कंट्रोल करने के लिए बहुत ही बढ़िया है। कोलेजन को ये बढ़िया रखता है और ऐसी चीजों को दूर करता है, आपकी झुर्रियों को घटाता है। गन्ने का रस आपके दिल के लिए भी बहुत ही बढ़िया है, अगर आपने उसमें नमक नहीं डाला है तो, और जैसा हमने बताया है उस तरीके से आप उसे ले रहे हैं तो, क्योंकि इसकी वजह से आपके शरीर को एंटीऑक्सीडेंट्स तो मिल ही रहे हैं, इसके अलावा पोटेशियम भी अच्छी मात्रा के अंदर मिल रहा है जो आपके शरीर में बीपी को कम करता है। और बीपी अपने आप में सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से हमारे दिल को क्षति पहुंचती है और हमारे दूसरे अंगों को नुकसान पहुंचता है। तो जब आपका बीपी बढ़िया होगा तो आपका दिल भी अच्छे से काम करेगा। गन्ने का रस एक नेचुरल स्ट्रेस बस्टर है और जब भी आपको थकान है और जब भी आपने उस वक्त ऐसा गन्ने का रस पिया है तो आप पाएंगे कि आपके अंदर एकदम से थकान खत्म हो जाती है, आपके अंदर भरपूर मात्रा के अंदर एनर्जी का प्रवाह होता है और आप अपने आप को बहुत ही बढ़िया महसूस करते हैं ये इतना रिफ्रेशिंग ड्रिंक पीकर। तो ये इसकी जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज और दूसरा जो इसकी हाइड्रेशन की प्रॉपर्टी है उसकी वजह से आपके शरीर को ये एकदम से स्ट्रेस फ्री जोन के अंदर लेके जाता है और आपको को ये इतना अच्छा फीलिंग देता है ताकि आपका स्ट्रेस बिल्कुल खत्म हो जाए।
मैं उम्मीद करता हूं आज के बाद आप और आपका परिवार हमेशा इस प्रकार से ही गन्ने का रस पिएगा और अपने शरीर को ये सारे ग्यारह फायदे हमेशा जरूर देगा, ताकि आप हमेशा स्वस्थ बने रहें। मैं उम्मीद करता हूं मेरी इस प्रकार की वीडियोस आपको पसंद आती होंगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो कृपया उन्हें लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें। जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप उन्हें देख रहे हैं, अगर आप उन्हें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और यूट्यूब नोटिफिकेशन दबाना ना भूलें, ताकि मेरी नई आने वाली यूट्यूब वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। आपकी वेट लॉस जर्नी में आप कहीं रुके हुए हैं, आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, आपकी कुछ समस्याएं हैं, आपकी कहीं और क्लैरिटी चाहिए तो उनको भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। मैं स्वयं उन्हें पढ़ता हूं, मैं तुरंत उनका जवाब दूंगा। और कुछ क्वेश्चंस के लिए मुझे ऐसा लगा कि उनके लिए एक डिटेल विश्लेषण की जरूरत है तो उनके लिए एक नया वीडियो बनाकर भी जरूर प्रस्तुत करूंगा। नमस्कार, धन्यवाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें।